Namskar aur swagat hai apka hamare is youtube channel me. पिछली वीडियो में हमने देखा था कि हम देख रहे थे अपने paper one IT tool and network basic के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो हमारे practical exam में आ सकते हैं। उसमें हमने 10 सवाल तक देख लिए थे, मतलब कंप्यूटर के बेसिक क्वेश्चंस देख लिए थे और एम एस वर्ड के इंपॉर्टेंट सवाल देख लिए थे। उसी सीरीज़ को आगे बढ़ाते हुए हम आज एक्सेल से इंपॉर्टेंट सवाल देखेंगे जो हमारे practical में आ सकते हैं। एक चीज़ और, अगर आप पेपर वन का practical दे रहे हैं, मतलब m1r5 का practical दे रहे हैं, तो ये मानकर चलिएगा कि एक्सेल का सवाल 100% एक ना एक आपके practical exam में आने वाला है। तो आज का लेक्चर बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा। अगर पिछली वीडियो नहीं देखी है तो आप पहले उसको देख लेंगे, तब इसको देखेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, एक सीरीज़ की तरीके से चलेगा। तो 10 सवाल पिछली वीडियो में हमने देख लिया था, बढ़ रहे हैं अपने ग्यारहवें सवाल की तरफ। अब ग्यारहवां सवाल देखिए जो था हमारा, ये हमने डिस्कस नहीं किया था, लेकिन ये एम एस वर्ड का सवाल है और इसमें कहा गया है बायोडेटा बनाने को। इसको आप बेसिकली अगर जाकर टाइप भर कर देंगे तो हो जाएगा। आज का हमारा जो मोटो है कि हम एक्सेल्स के क्वेश्चन देखें, एक्सेल के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखें, तो उसको देखने जा रहे हैं। तो सबसे पहले पढ़ते हैं बारहवां सवाल कि type the following data using spreadsheet tool and save as first. मतलब ये जो आपको चार्ट दिख रहा है इसको आप एक्सेल में बना लीजिए और इसको किस नाम से सेव कर लीजिए, फर्स्ट नाम से सेव कर लीजिए। तो चलिए इसको हम कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमने सेम एग्जैक्ट इस तरीके का चार्ट बना लिया है जो यहाँ पर दिया था। देखिए सेम एग्जैक्ट यही तरीके का चार्ट हमने एक्सेल पे बना लिया है। आप चाहे Libre Office Calc भी यूज़ कर सकते हैं, जैसा आपका मन हो, दोनों जगह पर सेम ही काम होगा। और इसको सेव किस नाम से करना है, हमें सेव करना था फर्स्ट नाम से। तो अभी ये सेव नहीं है, देखिए यहाँ पर बुक वन लिखा है। बुक वन लिखा होने का मतलब क्या है कि अभी ये आपकी फ़ाइल सेव नहीं है। तो हम जाते हैं ऑफिस बटन में, सेव पे क्लिक करते हैं और किस नाम से इसको सेव कर देना है, फर्स्ट नाम से सेव कर देना है। तो ये फर्स्ट नाम से सेव हो चुका है। यहाँ पर देखिए बुक वन की जगह पे फर्स्ट लिख गया है। ये तो हो गया पहला पार्ट। क्या ये सवाल हो गया? नहीं, यहाँ से इस सवाल की शुरुआत है। देखिए पहली चीज़ क्या कही गई है, highlight column A and copy it to column C. मतलब ये जो कॉलम ए है इसको हाईलाइट कर दीजिए और ए में जो डेटा है उसको सी में कॉपी कर दीजिए। चलिए करके देखते हैं। तो ए वाले को हमने सिलेक्ट किया और यहाँ पर जाकर हम इसको हाईलाइट कर दे रहे हैं। तो हम हाईलाइट इसको कर दे रहे हैं, ये हाईलाइट हो गया, ठीक है। और इसको क्या करना है, कॉपी करके सी में जाके पेस्ट कर देना है। अब देखिए ये चीज़ कॉपी हो गई है और ये जाकर सी में हमने पेस्ट भी कर दिया है। तो पहला सवाल तो हमारा हो गया। क्या लिखा था इसमें, ए को हाईलाइट करो और सी में पेस्ट करो। अब देखिए अगला क्या है, sort the data in column C in ascending order. मतलब ये जो सी में आपका डेटा है इसको असेंडिंग ऑर्डर, मतलब छोटे से बड़े क्रम में इसको सॉर्ट करना है। सॉर्ट करने का मतलब अरेंज कर देना है। तो आइए इसको करके देखते हैं।
यहाँ पर देखिए लास्ट में एक ऑप्शन दिख रहा है सॉर्ट एंड फिल्टरिंग का, ठीक है। देखिए इसको मैं आपके लिए सेलेक्ट कर दे रहा हूँ। ये ऑप्शन देखिए जो लाल घेरे में है ये है सॉर्ट एंड फिल्टरिंग का ऑप्शन, ठीक। अब देखिए इसमें हमें क्या करना है, हमें सबसे पहले इसको सेलेक्ट कर लेना है अपनी सी वाली टेबल को, यहाँ पे जाना है सॉर्ट एंड फिल्टरिंग। अब सेट करना है किस ऑर्डर में कहा है, देखिए यहाँ पर लिखा है असेंडिंग ऑर्डर, मतलब छोटे से बड़े क्रम में अरेंज करना, और ये अभी अरेंज नहीं है। देखिए 513 है, फिर 501, 4, फिर 13 है। अब यहाँ पे मैं सॉर्ट पे जा रहा हूँ और स्मॉलेस्ट से लार्जेस्ट की तरफ मैं सॉर्ट इसको कर दे रहा हूँ। जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूँगा, देखिए सबसे पहले 432, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा, और ये छोटे से बड़े क्रम में अरेंज हो गया। यहाँ पर देखिए तीसरा पार्ट क्या है, what is the lowest number in list, use a function. मतलब इस लिस्ट में सबसे छोटा नंबर कौन सा है। तो ऐसे ही देखने पे आपको पता चल जा रहा है 432 सबसे छोटा नंबर है, पर यहाँ पर आगे एक छोटी सी लाइन लिखी है यूज़ अ फंक्शन, मतलब फंक्शन का इस्तेमाल करके बताइए कि कौन सी वैल्यू सबसे छोटी है। तो इसको तो आप बहुत बेसिक फॉर्मूले से कर सकते हैं। देखिए मैं बस यहाँ पर क्लिक कर रहा हूँ और लिख रहा हूँ इज इक्वल टू मिनिमम, जो मिनिमम वाला फॉर्मूला है वो हमें यूज़ करना है। मिनिमम कहाँ से कहाँ तक में, यहाँ से यहाँ तक में मिनिमम वैल्यू, ठीक है। तो ये हमने फॉर्मूला लिख दिया है, ठीक है। अब देखिए सी वन से लेके सी फिफ्टीन के बीच में जो वैल्यू सबसे मिनिमम है वो आपको दिख जाएगी यहाँ पर। और फॉर्मूला अगर देखना चाहें तो यहाँ पर लिखा है, इसको देख लीजिए, इज इक्वल टू मिनिमम, फिर ब्रैकेट में सबसे पहली वैल्यू, फिर आपको कोलन लगाना है, फिर सबसे आखिरी वैल्यू, उसके बाद ब्रैकेट बंद कर देना है। ये हमारे मिनिमम का फॉर्मूला होता है। स्क्रीन पे मैं बड़ा करके आपको दिखा दे रहा हूँ, ये फॉर्मूला आप देख लीजिए। और जैसे ही आप इंटर दबाएंगे, ये देखिए 432 यहाँ पर आ गया सबसे नीचे, ठीक। इसी तरीके से अगर मैक्सिमम निकालने को कहा जाए तो क्या लिखेंगे, इज इक्वल टू मैक्स, और फिर यही सेम चीज़ आपको कर देनी है, तो मैक्सिमम वैल्यू भी निकल जाएगी। बढ़ रहे हैं अपने चौथे सवाल की तरफ। Copy the data in column A to column E and sort it in decreasing order, मतलब कि इसी कॉलम ए वाले डेटा को आपको कॉपी करना है, कॉलम डी में उसे पेस्ट कर देना है। कौन से कॉलम में कहा है देखते हैं फिर से एक बार, कॉलम ई में पेस्ट कर देना है। ई वाले में हम गए और पेस्ट कर दिए, ठीक। अब क्या करना है, डिक्रीजिंग ऑर्डर में सेट करना है, मतलब सबसे ऊपर सबसे बड़ा, उसके बाद छोटा, फिर यहाँ पे गए और लार्जेस्ट से स्मॉलेस्ट पे मैंने सॉर्ट कर दिया। अब ऊपर सबसे बड़ा आ गया और नीचे सबसे छोटा, ठीक है। जो भी सॉर्ट करना है वो सब यहीं पे हो जाता है, आपको सिर्फ क्लिक करना है और चेक करना है छोटे से बड़ा चाहिए या बड़े से छोटा, यहाँ पर ऑप्शन आपको दिखेगा, ठीक। इसके बाद बढ़ रहे हैं अगले पार्ट की तरफ, what is the highest number of list, use a function. तो वही बात हुई, सबसे बड़ा नंबर लिखा लगाना है आपको, निकालना है, तो is equal to max, maximum निकालना है, ब्रैकेट ओपन किया, सबसे पहली वैल्यू सिलेक्ट की, मतलब जहां से लेके फिर आपको कोलन लगाना है और फिर सबसे आखिरी वैल्यू सिलेक्ट कर लीजिए। अब यहाँ से यहाँ तक के बीच में जो वैल्यू सबसे बड़ी है वो आपकी आ जाएगी। मैं इंटर करता हूँ, देखिए 432 के नीचे आ जाएगी वो वैल्यू।
पाँच सौ बत्तीस आपकी सबसे बड़ी वैल्यू यहाँ पर है। तो ये हमारा हो गया ई वाला पार्ट। बढ़ रहे हैं एफ वाले पार्ट की तरफ। How many number in this list is bigger than 500, तो 500 से बड़ी कितनी वैल्यू है इसको काउंट करना है। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, एक फंक्शन यूज़ करूँगा और वो होता है count if. Count if, if लगा दे रहा हूँ ब्रैकेट में, कहाँ से कहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक, ठीक। उसके बाद कॉमा। अब क्राइटेरिया लगाइए आप, क्राइटेरिया क्या है, डबल इन्वर्टेड कॉमा के अंदर क्राइटेरिया है ग्रेटर देन 500 और ब्रैकेट आपका क्लोज। अब इस फॉर्मूले को आप ध्यान से देख लीजिए, क्या लिखा है, काउंट इफ और ब्रैकेट में क्या लिखा है, ई वन से लेके ई फोर्टीन तक, फिर कॉमा लगाया और कंडीशन लिख दिया। इस फॉर्मूले को कैसे लिखते हैं, सबसे पहले काउंट इफ, उसके बाद रेंज और उसके बाद आपकी कंडीशन, और फिर आप इंटर करेंगे तो टोटल 10 नंबर यहाँ पर 500 बड़े हैं, 500 से बड़े हैं, ठीक है। इस फॉर्मूले को ध्यान से देख लीजिए, काउंट इफ मतलब काउंट तो करो पर कंडीशन के साथ, और कॉमा के पहले आपको कहाँ से कहाँ तक गिनना है उसको लिख देते हैं, और कॉमा के बाद वो क्राइटेरिया आपको लगा देना है। ध्यान रखिए क्राइटेरिया डबल इन्वर्टेड कॉमा के अंदर होगा, ये अगर आप गलत कर देंगे तो फिर तो गलती आपकी हो जाएगी। इसी तरीके से सम इफ और भी चीज़ें होती हैं। तो ये हो गया हमारा बारहवां सवाल। बढ़ रहे हैं तेरहवें सवाल की तरफ। Type the following data in spreadsheet and save it as second, मतलब इस डेटा को स्प्रेडशीट में टाइप करिए और इसको सेकंड नाम से सेव कर दीजिए। चलिए इसको हम पहले बना लेते हैं। तो यहाँ पर आप देखिए तो हमने डेटा तैयार कर लिया है। अब हमें क्या करना है, पहला सवाल यहाँ पर देखिए, complete the column C for finding product X into Y, मतलब एक्स और वाई का इंटू कर दीजिए, मतलब इसका इससे इंटू करके सी में आपको वैल्यू लानी है। तो हमें क्या करना है, सीधा आपको लिखना है इज इक्वल टू और इसको सेलेक्ट करना है, इंटू की साइन लगानी है और बी वाले कॉलम को सिलेक्ट कर लेना है। देखिए सिंपल सा है, is equal to A one वाली सेल पे क्लिक किया, इंटू बी वन वाली सेल पे क्लिक किया और इंटर कर दिया। अब देखिए आपका इंटू होके वैल्यू आ गया है और इसी को आपको पकड़ के नीचे खींच लेना है और ये वैल्यू आपकी सारी आ गई, ठीक है। बढ़ रहे हैं अपने दूसरे सवाल की तरफ। Find the sum of X column at the end of data, मतलब इनको जोड़कर यहाँ पर इसका सम आपको लेके आना है। तो इसके लिए क्या करना है, is equal to sum bracket open और यहाँ से यहाँ तक की वैल्यू सेलेक्ट कर लीजिए और इंटर कर दीजिए, ये जुड़ जाएगा। ऐसे ही अगले सवाल में कहा गया है वाई वाले को जोड़ना है, मतलब बी वाले कॉलम को जोड़ना है, उसको भी हम जोड़ लेते हैं। यहाँ पर भी लिखा is equal to sum, basic sum का फॉर्मूला है, यहाँ से यहाँ तक खींच दिया और इंटर कर दिया, ये भी चीज़ जुड़ गई हमारी, ठीक। चौथे सवाल को देखते हैं, find the sum of X into Y column at the end of data, मतलब कि यहाँ पर इन दोनों को गुणा करके जो आता है उसको फाइंड करना है। Is equal to this into दिस और इंटर कर देना है। देखिए यहाँ पर इन दोनों का गुणा करने पे जो वैल्यू आई है आ गई है। ठीक, find the sum of x to the power two, मतलब इसकी घात दो कर दें, उसको हमें फाइंड करना है। तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, is equal to this power two का मतलब सेम का इंटू सेम से, मतलब ए का इंटू फिर से ए से कर देंगे तो हमें यहाँ पर वैल्यू मिल जाएगी। और इसको हमें निकाल लेना है और लास्ट में इसे जोड़ देना है, is equal to sum bracket में यहाँ से लेके यहाँ तक की वैल्यू आपको जोड़ देनी है और इंटर कर देना है। ठीक, तो ये हमारा जोड़ के वैल्यू आ चुकी है। बढ़ रहे हैं अगले y की पावर टू और उसको भी जोड़ना है, सेम उसी तरीके से करना है। देखिए बहुत आसान सवाल था। पहले हमने क्या किया, a वाले कॉलम का b में इंटू किया, उसके बाद पूरे a वाले कॉलम को हमने जोड़ के नीचे ला दिया, b वाले कॉलम को जोड़ के नीचे ला दिया, फिर c वाले का सम कर दिया, फिर इसकी पावर निकाल दी और फिर y वाले की पावर निकाल दी। और यहाँ पर देखिए सब फॉर्मूले दिख रहे हैं, सम करने का फॉर्मूला, ये भी सम करने का फॉर्मूला, मल्टीपल करने का फॉर्मूला, पावर निकालने का फॉर्मूला और उसको सम करने का फॉर्मूला, ये सारी चीज़ें आपको दिख रही हैं। बढ़ रहे हैं अपने चौदहवें सवाल की तरफ। Enter the following data using spreadsheet tool and save it as grade. मतलब ये डेटा को आपको स्प्रेडशीट में बना लेना है और उसको ग्रेड नाम से सेव कर देना है। चलिए पहले इस डेटा को हम बना लेते हैं अपनी स्प्रेडशीट में। तो देखिए यहाँ पर हमने चार्ट बना लिया है। अब देखते हैं सवाल क्या पूछा गया है। तो सबसे पहला सवाल है compute the total mark and percent of each student entering appropriate formula. मतलब सबका टोटल मार्क और परसेंटेज यहाँ पर कैलकुलेट करना है। तो टोटल मार्क के लिए इज इक्वल टू सम लगा देंगे हम, इज इक्वल टू सम, फिर ब्रैकेट में स्टार्टिंग वैल्यू, सेमी कॉलन, अरे सॉरी कॉलन, एंड वाली वैल्यू और ब्रैकेट बंद कर देंगे और इसे हम जोड़ देंगे। फिर यहाँ पर क्लिक करना है, कॉर्नर पे माउस से क्लिक करके ड्रैग कर देना है। ये हमारा सम आ गया। परसेंटेज कैसे निकालेंगे, तो is equal to total mark into hundred divided by, कितने से डिवाइड करेंगे तो 100, 200, 300, 300 नंबर का टोटल एग्जाम है। कैसे निकाले, जितना उसको टोटल नंबर मिला हो गुणे 100 से कर देना है और उसके बाद 300 से भाग दे देना है, तो ये आपका परसेंटेज आ जाएगा। इसको हम ट्रैक कर देंगे। तो पहला सवाल तो हमारा हो गया कि टोटल मार्क निकालो फॉर्मूले से और परसेंटेज निकालो। परसेंटेज का फॉर्मूला फिर से देख लीजिए, is equal to total mark into hundred divided by जितने नंबर का आपका एग्जाम होता है। ऐसे ही हम अभी कॉपी पेन से भी निकालते हैं। उसके बाद compute the grade based on following criteria, मतलब इस क्राइटेरिया के आधार पर ग्रेड निकालिए। तो हम एक ग्रेड का कॉलम ले लेते हैं, और इसके लिए जो फॉर्मूला हम लिखना है हम लिख लेते हैं, फिर आपको समझाते हैं। तो यहाँ पर देखिए हमने फॉर्मूला टाइप कर लिया, अब इसको आप समझ लें एक बार तो अच्छा रहेगा। देखिए इज इक्वल टू इफ, उसके बाद ब्रैकेट में जो परसेंटेज है आपका वो 90 से अगर ज़्यादा रहता है तो ग्रेड कौन सा बन जाएगा, ए। कैसे लिख रहे हैं, F two is greater than ninety, तो परसेंट कितना हो गया, ए हो गया, मतलब सॉरी आपका ग्रेड ए हो गया। अगर यही एफ टू अस्सी से ज़्यादा है तो आपका ग्रेड बी, एफ टू सत्तर से ज़्यादा है तो आपका ग्रेड सी, एफ टू सिक्सटी से ज़्यादा है तो डी, नहीं तो ई हो गया। यही चीज़ आपके फॉर्म क्वेश्चन में भी कही गई है कि परसेंटेज 90 से ज़्यादा हो तो ए करना है, 80 से ज़्यादा हो तो बी, सी, फिर 60 से ज़्यादा हो डी और 60 से भी कम हो तो ई आपका रखना है। और वही चीज़ हमने यहाँ पर की है, लेकिन तरीका एक बार आप देख लीजिए, हो सके तो नोट कर लीजिए अगर आपको याद करना हो तो। उसके बाद हमें लास्ट में इंटर दबा देना है और इस बच्चे का ग्रेड सी आ गया। ऐसे ही ड्रैग कर देंगे तो बाकी सबका भी ग्रेड हमारा आ जाएगा। ठीक, ग्रेड का फॉर्मूला यहाँ पर लिखा हुआ है, अगर आप चाहें तो आप नोट कर सकते हैं। इसमें जैसी कंडीशन दी हो आपको बस चेंज करना है, यहाँ पर नंबर चेंज कर देना है और यहाँ पर ग्रेड कोई सा भी ग्रेड आप निकाल सकते हैं। बढ़ रहे हैं दूसरे पार्ट की तरफ, draw a border around worksheet. तो वर्कशीट के अराउंड बॉर्डर बनाना है तो पहले इसको सेलेक्ट कर लीजिए। अब यहाँ पर जाइए आप इस वाले ऑप्शन पे और यहाँ पर आप देखेंगे थिक बॉक्स बॉर्डर, यहाँ पर देख रहे हैं थिक, थिक बॉक्स बॉर्डर। इस पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे देखिए चारों तरफ एक हल्का हल्का आपका बॉर्डर बन चुका है। ठीक है, ये आपको दिख नहीं रहा होगा, देखिए थोड़ा सा जूम करके अगर मैं दिखाऊं तो ये देखिए आपको बॉर्डर अब दिखने लगा होगा। बढ़ रहे हैं अगले सवाल की तरफ। Change the font size of heading to 14 and underline and hide column C. मतलब इसकी साइज को आपको, इस पहले वाले सेल की साइज को आपको कर देना है 14, तो मैंने कर दिया इसको 14। ठीक है, और सी वाले कॉलम को हाइड करना है तो राइट क्लिक करिए और यहीं पे आपके ऑप्शन मिल जाता है हाइड करने का, तो इस पे हमने हाइड कर दिया। देख रहे हैं सी वाला कॉलम बी के बाद डी आ गया, सी गायब हो गया। और इसको आपको कर देना है अंडरलाइन, तो कंट्रोल यू से आप अंडरलाइन कर सकते हैं या यहाँ से भी आप अंडरलाइन कर सकते हैं। तो ये हमारा तैयार हो गया तीसरा वाला पार्ट, सॉरी चौथा वाला क्वेश्चन भी हमारा हो गया। Increase the width of column A to 15 characters, मतलब इसको, इसकी विड्थ बढ़ा दीजिए कि 15 कैरेक्टर आ पाए। तो विड्थ बढ़ाने के लिए इन दोनों सेल के बीच में जाना है। देखिए ए जो लिखा है और जो बी लिखा है इसके बीच में जाके जैसे ही देखिए माउस की साइन बदल रही है, जैसे बीच में जाऊंगा देखिए माउस की साइन बदल गई, माउस को क्लिक करके ड्रैग कर दीजिए बस, देख रहे हैं साइज इसकी बढ़ जाएगी। अब आप 15 की साइज़ की करना चाहें 25 के साइज़ की, सब आप कर सकते हैं और घटा भी सकते हैं। बढ़ रहे हैं अपने अगले सवाल की तरफ। Right align the values of column B C F. तो बी सी और एफ, सी तो हट गया हमारा, उसको फिर से अनहाइड कर लेते हैं हम।
अनहाइड कर लिया, ठीक है। बी, सी और एफ को आपको राइट अलाइन करना है, तो बी में हम गए और यहाँ पर राइट अलाइन पे क्लिक कर दिया, राइट अलाइन हो गया। सी में गए, राइट अलाइन कर दिया और उसके बाद एफ में हम गए, उसको भी राइट अलाइन हमने कर दिया। यहाँ से हम अलाइन राइट करते हैं, ठीक है। देखिए अब सारी वैल्यूज़ राइट की तरफ अलाइन आपकी हो चुकी हैं। तो ये हमारा हो गया चौदहवां सवाल। पंद्रहवें सवाल की तरफ चलते हैं। A university maintain year wise result for 4 courses and then generate an average report as given below. मतलब एक यूनिवर्सिटी है जो आपके 4 कोर्सेज का ईयर वाइज रिजल्ट बनाई है, कोर्स 1, कोर्स 2, और उसको नीचे दिया गया है। तो पहले इसको बना लेते हैं, फिर इस पे दिए गए सवालों को हम लगाते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमने ये वाला चार्ट तैयार कर लिया है, जैसे यहाँ पर दिया गया है। क्वेश्चंस देखते हैं। Complete the report to calculate the course wise average in row 6। मतलब रो 6 में हमें इन सब का कोर्स वाइज एवरेज निकालना है। मतलब कोर्स 1 का एवरेज यहाँ पर, कोर्स 2 का यहाँ पर, कोर्स 3 का यहाँ पर और कोर्स 4 का यहाँ पर। इसके लिए देखिए क्या फॉर्मूला लिखना है, is equal to A V E R A G E average, और उसके बाद हमें ब्रैकेट लगा देना है। फिर फर्स्ट यहाँ से लेकर यहाँ तक फॉर्मूला कैसे लिखा गया है देख लीजिए, इज इक्वल टू एवरेज, कहाँ से लेकर कहाँ तक का एवरेज निकालना है, उसके बाद इंटर आप दबा देंगे, एवरेज आ जाएगा। फिर इसी किनारे क्लिक करके आप खींच लेंगे तो सबका एवरेज निकल जाएगा। ठीक, एवरेज का यही तरीका होता है, इज इक्वल टू एवरेज, और कहाँ से लेके कहाँ तक निकालना है उसको आप ब्रैकेट में ऐसे लिख दीजिए, जैसे सम करते हैं वैसे ही एवरेज भी होता है। तो ये आपका हो गया। बढ़ रहे हैं दूसरे पार्ट की तरफ। Provide the formula to calculate year wise average in column G. अब ईयर वाइज एवरेज निकालना है, 2013 में क्या एवरेज था, 2014 में क्या एवरेज है, 2015 में, तो सेम चीज़ करना है, is equal to A V average, मैंने यहाँ पर क्लिक कर लिया और देखिए फर्स्ट सिलेक्ट करना है, फिर आपको लगा देना है कोलन और लास्ट सेलेक्ट कर लेना है, ब्रैकेट बंद करके इंटर दबा देना है। तो यहाँ पर ईयर वाइज एवरेज भी आपका निकल चुका है कि 2013 में कितना था, 2014 में कितना है, 2015 में, 2016 में, 2017 में, ये सारे एवरेज आपके आ गए। बढ़ रहे हैं अपने तीसरे सवाल की तरफ, generate the column chart in compare data. तो ये डेटा का कॉलम चार्ट निकालना है, सबसे पहले डेटा सिलेक्ट कर लीजिए, उसके बाद इंसर्ट में जाइए और यहाँ पर कॉलम चार्ट में जाकर आप क्लिक कर देंगे तो अपने आप ये चार्ट आपका तैयार हो जाएगा। देख रहे हैं ये चार्ट में आपको कुछ भी नहीं करना है, ये चार्ट अपने आप आपको तैयार हुआ मिल जाएगा और कोई वैल्यू भी नहीं लिखनी है, सब कुछ आपको लिखा लिखाया मिलेगा। ठीक, कैसे किया, इंसर्ट में जाकर चार्ट में बस आपको क्लिक ही करना है और कुछ खासा यहाँ पर करना आपको नहीं है।
बढ़ रहे हैं अगले सवाल की तरफ। हमारा सोलहवां सवाल क्या है देखते हैं। देखिए यहाँ पर क्या कहा गया है, a person want to start a business and he has four schemes to invest money according to profit and year. Find out which scheme is more profitable using scenario manager. तो यहाँ पर आपको कई सारी स्कीम दी गई हैं और निकालना है कौन सी स्कीम इनके लिए ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो इसको मैं ऐसे ही आपको समझा दे रहा हूँ। तो देखिए यहाँ पर बीस हज़ार अगर ये लगाते हैं तो इनको फ़ायदा होता है दस परसेंट का छः साल में। तो क्या करना है आपको, इज इक्वल टू ट्वेंटी थाउजेंड लिखना है, मतलब ट्वेंटी थाउजेंड वाली सेल सिलेक्ट कर लेनी है, ठीक, इनटू आपको टेन परसेंट करना है और डिवाइड कर देना है छः से, ठीक। पहले इज इक्वल टू ये वाली सेल सिलेक्ट करनी है into ten percent divided by six. इससे क्या निकलेगा, इससे एक साल का फ़ायदा निकल जाएगा। इससे क्या निकल जाएगा, एक ईयर का फ़ायदा आपका निकल जाएगा। थोड़ी राइटिंग ख़राब हो रही है। इसी तरीके से आपको बाकी सबका भी निकालना है कि this value into this percent divided by this. तो इसमें एक साल का फ़ायदा निकल गया, इसमें ऐसे ही सब में एक साल का फ़ायदा निकाल कर आप कंपेयर कर लेंगे तो आपका जवाब आ जाएगा। इसके बाद देखते हैं अपना अगला सवाल। A company records the details of total sales, मतलब एक कंपनी ने ये डिटेल तैयार की है अपने टोटल सेल की, item and month wise in the following format, मतलब इसमें आइटम और मंथ वाइज यहाँ पर डिटेल तैयार की गई है। अब इसमें आपको क्या करना है, पहले इसको बनाकर सेव कर लेना है सेक्टर नाम से, ये तो आप कर लेंगे। Using the appropriate formula calculate the total sale of each sector, मतलब हर सेक्टर की टोटल सेल, मतलब पहले पीसी की टोटल सेल आपको निकालनी है, लैपटॉप की निकालनी है, प्रिंटर की, तो इसके लिए भी सेम फॉर्मूला यूज होगा। कौन सा फॉर्मूला यूज होगा, is equal to sum, is equal to sum वाला फॉर्मूला यूज होगा। इससे ये सवाल आपका हो जाएगा। बढ़ रहे हैं क्रिएट थ्री डी कॉलम, तो थ्री डी कॉलम चार्ट या पाई चार्ट कहाँ से मिल जाएगा आपको, मैं दिखा दे रहा हूँ, आप बना लीजिएगा उसको। आप जाएंगे एक्सेल में, फिर इंसर्ट में जाएंगे और जैसे ही आप इंसर्ट में जाएंगे देखिए कॉलम में जा रहे हैं, थ्री डी चार्ट मिल जा रहा है और पाई चार्ट यहाँ से आपको मिल जाएगा। तो डेटा भर के बस आप क्लिक कर देंगे तो आपका ये तैयार हो जाएगा। तो ये कुछ सवाल थे जो हमने आज देखे इस लेक्चर में कि एक्सेल से किस तरीके के इंपॉर्टेंट सवाल आपके एग्जाम में आ सकते हैं। अगली वीडियो में हम पावर पॉइंट और कुछ थ्योरेटिकल क्वेश्चन को लेकर इस सीरीज़ को ख़त्म करेंगे, फिर बढ़ेंगे अपने एम टू के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की तरफ। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो और कुछ यूज़फुल कंटेंट आपको मिला हो तो हमारी इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले लेक्चर में, धन्यवाद।